अगर आपको ये विडियो अच्छा लगा तो थैंक्स पर जरूर क्लिक करें और अपना प्यार भेजिए जगर उरूर कि करेंगा फिर्ण वियो अबेख। एक मुझा प्यार जाओ एक झाओ। जब एक टाम्यार न फिन्हार ऱगा ये अच्छा लेख। तीस साल पेले, खाजान में लाम की ट्रेन का आक्सिडेन्ट हुआ था क्या हो कुनार, तब्यद तु ठीक है ना आपकी, तुम तुम पुछा आप शकुन वाली बाते क्यों करती हूं मुझसे तब्यद पूछने में कैसे आप शकुन कुनार, आप यू नाख चड़ा के शूशू कर रहे हैं, तो क्या पूछन अप हर्ज नहीं बनता मेरा? एक मिनट, एक मिनट, मुझे कुछ, मुझे कुछ जलने की बदबु आ रही है ए भगवान क्या हुआ? लुए भगवान यह ज़िए यह कैसे एक काम तुमसे ठीसे नहीं होता है टेबल साफ करने के चकर में ध्यान ही नीरा ध्यान रहता कहा है आज का तुम्हारा खुनार, आज आज से पहले कभी ऐसा हुआ है क्या? आज पैली बार ही हुआ है पता है दूद का इस तरह से उबल के गिर जाना मतलब कितनी बड़ी मुसीबत को तुमने दावत दी है जरू कुछ अन्होनी होने वाली है यह भगवान खुनार, यह सब अन्विश्वास है कोई अन्होनी नहीं हो तुम चुपरो जबान मतला मुझसे तुम्हे पता है गरतपूर वाली आंटी के वहां भी ऐसा ही हुआ था सुबह सुबह चाही रखी थी दूद उबल के कीर गया उस दिन उसी दिन शांग को उसके बेटे की एक्सिदेंट में मौत हो गे सुनाल वो अप्सिदेंट गाड़ी वाली की गलती से हुआ था गाड़ी वाली ने सामनी से टक्कर माली थी उसे बस, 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 बस यह सब कुछ नहीं सुननना चाहता हूँ यह बगवान यह बगवान अब तो मैं उपरवला ही बचा सकता है पाप नहीं क्या नहीं हो नहीं हो नहीं वल्ली है यह बगवान तू तो बल्ले से इतना बड़ा भवान अधिक से समाल के काम करना कोई समाल ना ठूट जाए आपको बस समाल की पड़ी है ना कुनाथ इस घर में मैं भी रहती हूँ मेरी को चिंटा नहीं तुम हर बात को उल्टे तरीके सके समझती हैं तो कल रात को दूदूबल के गीर गया था इसलिए बोड रहा था कि आज थोड़ा समाल के काम करना इसलिए कोई नुकसान हो जाएगा कॉन सा नुकसान हो है कुनाथ नुकसान की अगर इतनी परवा है ना तो खुद काम कर लिया करो वस जरासा ठीक से काम करने को बोलो खुद कर लो तो कुछ बता नहीं बेकार है कुछ समझा नहीं बेकार है तो अब अबस जरासा करने थासाएग्ळण ज़िकन जरासाएग्ण बेकार नहीं मैं पर इस गरम आता यह कारो करो है मैंने कुछ ने किया कुछ ने किया कुछ मैंने मैंने मुंन पर व्otteभा लगाया हुछ कि जर के आख बहु एसान दर्म नहो नहीं हो गई है इस गर में, अब अब हाई इस गर में आका नहीं रहेगी, अब हो नहीं को आप कोई नहीं रोच सकता है कितनी बार कायन से कि कपड़े सुखाने का स्टैंड यह लेकिन कानपे जूई नहीं रहेंगी, हमेशा अविश्वासों में फंसे रहेंगे, यह करने से यह हो जाएगा, वो करने से वो हो जाएगा, वो जाएगा, वो जाएगा, वो जाएगा यह जाएगा झाल झाल एंटर किदर दे रहे हैंदी जाने देन Home innovate लाद बाख नए बड़ा अर्ठी ओने घरिवाला और चेल समयन को अंदर आन अना अरे अड़ यार और जाओ तो कहा जाओ? आफिस में गुषने नहीं देते हैं, स्कुल में बेशने नहीं देते हैं, और यहां पे तुम लोग सेक्रेटी वाले बिल्डिंग के अंदर चाने नहीं देते हैं बहुत देखा तुम जेशे शर्यपादी, बाहर कहीं जाकर बेटो आपने स्थामान आज़ी आज़ी, और किसके पास फूल आए, किसके पास जलिए अम्विलेज को फूल लगाए है, पास्पिटल लिगे दान पाड़ेगाना, पता नहीं साब कैसे करी, कोई फायदा नहीं है एम्विलेंस बुलाने का, ये तो मर चुकी है, किसी ने इसके हस्बन को बुलाय है क्या शुना, सुना सुना, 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 सुना शुना, सुना, सुना, किसका दरता वही हुआ, हो गही दारोणी ज़िया, भगवा! ज़िया, ज़िए रे, ज़िए पैक्षिलाइट! ज़िया, ज़िए पैक्षिलाइट! ज़िए मैरी के घुट हुँ है! उसकी मोजब अपने, आप नहीं हुई है! तुम क्या कहते ही वरिया? अच्छानों को परसे नीचे गिरिये हो! तो कैसे कह सब्सक्ति हो किया एक्षिलाइट नहीं है? यह तो C.I.D. काई पता लगाने तो कि मो गिरी है यह किम आड़ी करी है सरी यह नादा ने सर बेहन की मौत के खंबे कुछ भी नहीं जारी है सर हां समझ सकते हैं बेहन की मौत का धक्का लगाई तुम्हें दक्का नहीं लगाई सर अ तो लूट गया सर इसके बगिरम मैं कैसे जिन्दा रहूंगा सर। वेसे सुधा उपर से गिरी कैसे। सर। वालकनी में कपड़े सुखा रही थी। वालकनी में कपड़े सुखा रही थी। इसके बगिरी होगी। पैर से पिसल के गिर्ती तो पैर डोट जाते हैं। जटके में आके गिर गी। मतलब सर जब यह नीचे गिरी इसकी बॉड़ी को हवा में पलटने का मौका ही मिला होगा। दो चार सेकंड में कैसे पलट जाएगी बॉड़ी। गिर्ते समय से निचे ही था इसका। अभी जीत। मुझे तो लगता है सुदा को किसे ने थक्का दिया। आलकनी से। एक बात बताओ। जब सुदा निचे गिरी तब तुम कहा थे। सर में गर में ही था सर। सर मेरी बैंतों रोज कपड़े बाला दी। आज कैसे गर करी। नहीं समझ रही हो रिया। के एक अनोनी है अनोनी। अने मता है था सुदा को अनोनी के बारे में। सर। जिस गर में दूद उबल जाए। शीशा तूप जाए। अज़ अब शुक जाए। जिस गर में अब शुकुन होते हैं उदर अनोनी होती है यह सर। एक चुपरा। पाब खड़ा मत करो। अज़ अब शुकुन ऐसा कुट नहीं होता समझे। जो सच है वो तो सची है। चाहिद आपनों को मालूम नहीं है सर। एक बहुत बड़ी अनोनी है सर। अब शुकुन का नाम लेके तुम लोग बीवियों को उपक मचाते रहोगी। और हम लोग खड़े तमाशा देखते रहेंगे। सर। हाद है। यह लड़की अकेली नहीं गिरी है। साथ में कुछ देकर गिरी है। यह कपड़े का टुगड़ा फसा हुआ था हाद में। शायद किसी चीज को पगड़ने की कोशिश की होग इसने। और सर इसके नाखुनों में खाल फसी होगी। दिखाओ दर यह देख। इसका मतलब है उपर वहाँ पर कोई तो था जरूर। कोई तो जरूर था वहाँ पर। तो फिर उसे खरोच पी आई होगी। दर अपना हाद दिखाओ। आद दिखाओ। आद दिखाओ। आद दिखाओ। आद दिखाओ। जाईट? अज़ शाम को चोट लगेए था अच्छा? अच्छा? चोट लगे थी या अपनी बीभी के नाखुन लगे था? उपर से धका देदिया हो से? मैं अपनी बीभी को क्यों मारूगा सर? सर, उनके आपस पे रो जगडे होते थे तो अग में गी डालना बंद कर सर सर पती पपनी के जगडे तो हर गर में होते हैं सर इसका मतलब ये तो नहीं के हर आपमी खून कर देगा इसे पैचानते हो? सर ये तो सुधादीदी के जैकेट का कपड़ा है ये इसका नहीं है? नहीं सर तुम्हारा नहीं है? अगर ये सुधादीदी के जैकेट का टुकड़ा है कपड़े का तो फिलो उसे के हाथ में कहा से आया? कैसे है सुधा के हाथ में? क्यों? सर मुझे नहीं पता है सर अगर उपर चलो उपर चल के इंका घर भी देखते और वह बालकनी जहां से बेचारी सुधा नीचे गिर गई जिए कर ते अनीज जा नीजा नी चुपायो कुपायो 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 नीजा कर तेखते हैं एक जुपायो जे प्युक्त सुधा के जैकेट का है? सर मुझे सच में नहीं पता है सर पता नहीं है? दैं, रूंडो जारा खर में अची तरह से यह काहां पर है जैकेट तुरे पता कैसे चला? सुधा नीचे किर गई है? सर वाच्मन दो फोन कर बता है था सर वाच्मन ने? इस सर होचमान, जिदर आओ, जी साफ, तुमने सुधा मैडम को नीचे गिरते हुए देखा, गिरते हुए नहीं नहीं देखा साफ, जीक सुनाय पड़ी, बाग के जाकर देखा तो गिरी पड़ी थी, उस समय बैलकोनी में कोई था, किसी को देखा तुमने, ये कुनाल साफ, नहीं स ज्यक्ट लाएव नहीं ज्यक्ट नहीं, बड़े जगीब बात है, पालकली में भी जाक्ट नहीं, घर के आंदर भी जाकेट नहीं, सुधा जहां पर गिर पड़िये, वहाँ पर भी नहीं, बल्कि उस जैकेट का फटा हुआ टुकडा उसके हाथ में है, तो फिर जैकेट ग रही कहाँ? सर, हमने सुधा की लाश को फॉरेंसिक लैब में बेच दिया है और उसके नाकुनों में जो खाल मिली थी, उसका सैंपल भी बेच दिया सर कुनाल जी पॉरेंसिक की रिपोर्ट आने के बाद तो तुम्हारी मुश्किलिया और भी बढ़ेंगे जावस कैसी? शावजी पास वाले गर में फर्णी चर्ग काम चाल रही तो शायद इन काम करने वाले कुछ देखा हूं हाँ, देखते हैं क्या हुआ सब? आस पास तुम्हारे इतना कुछ हुआ है तुम्हें पता है भी या नहीं? साव, शाम तक काम कहतम कर दे रहा है तो बाहर के आ और है बिल्कुल धान नहीं वाजू के घर में जो अरत रहती थी उसका किसी ने खून कर दिया है क्या हुआ कैसे हो गया खून साव? वैलकोनी से तक्का दिया है किसी ने उसे अंए, तुम लोगने देखा किसी को ढतका हमा ते? नहीं साभ, उम लोग तो अंदर ही काम कर रहे है बाहर और है पता ही वा sachा है तो Apostolu, से कुछा एंट है यह तुम करहो लगने, उसका आई नहीं तेख्ते इंट, शाओ? वह परेंगर देदाव प्राइज अगो पर परत्था सब्सक्राइ घजए अजुरि से नहीं करता थाह भोलते कुछ और बोला था उसको और इस दिवार पर चैद कर दिया उसने आई यहां से तो सुदा का पुरा गर दिख रहा है सर ठेक इसी दिवार के पीछे हमारे गर में मिरर लगा था सर और वो मिरर गिर गया था और आप शक्रम हो गया था सर बिल्कुल पुस तरह मिरर लगा वा था तो कैसा तो नहीं ए किसी ने जान बूझ कर यका शो कुन किया है और सकता सर आप का ऱनहोनी करने के लिए किया होगा सर आईसे क्यू देख रहा हु तर में सच कह रहा हूं सर मैं निर्दोश हू सर मैंने कुछ नहीं ski दिख जैसे बोल रहा हूं सर अब सकता है नहीं किया हूं किसी से करवाया हूं जो पता चल जाए गया बोलु का एडरस देना आप है पत्या चाप इस भोलु के भाई का स्केच बनवानो जाद भोलु कुछ काम धाम बता ना ठाली बैठे-बैठे तंग आ गया हूं तू क्या काम करेगा तुझे तु कुछ आता ही नहीं है यार भोलू वो जो तू लगड़ी का काम करता है उस ही में मुझे अपने साथ रखले नहीं भया, नहीं वो काम तुछे नहीं होगा लकड़ी के काम में बहुत बारीकी से काम करना पड़ता है अगर मैं अधी भी सीखना चाहूं तो सीख सकता हूं ना देखो भई वैसे तो सीखने की कोई उमर होती नहीं है हुँ फोले हाँ साहिब नमस्ते बोलू मोलता हुँ साहिब हाँ साब कल आजाएगा आपका सामान हाँ आपके खड़ पे शोड़ काम में साब जी साब हाँ साब याँ अब साब कुछ बताएं लोग उने कि ये एक्सिंट हुआ कैसे नहीं साब इन हॉस्पिटल आने पे पले ही दम तोट देता है शैद बो लड़का जाता है यही लेके आया थे नहीं आपके यह आपको पता है कि यह एक्सिडेंट हुआ कैसे यह एक्सिडेंट नहीं है सार यह तो जान बुचके उड़ाय कैसी नहीं पिछे से गारी आई और सिधे उड़ा के निकल गई यह आदमी कुछ? यह भोलू का भाई है भोलू का भाई? अगर तुम भोलू के भाई हो तो फिर यह कौन है? जड़ाय alors मैं उसे नहीं जानता वाई है यह अजन iki तो यह आदमी तो भोलू का भाई बन गया दो जहां भोलू काम कठता है तो बहो करता है अगर आज तो बन भोलू भाई है का क्या? कौन भोला काम बन भाई है अज दो भोला क्षों यह ना काम भंद है मतलब भुलु की तवियत अवित कुछ खराब नहीं थी उसे काम पे आने से किसी ने मना किया था यह सब खुनी की प्लानिंग उठी उसी ने भुलु को मना किया होगा अचाई इस भुलु को मोबाल कहा है अश्पेटल के ओफिस में जबाया कि अचाई ले काम गग। मदा करो कि पर लु किस मे फोन किया और कहा है सब मिश्र कोनाल इसे भैजनते हैं नहीं सर, कौन है सर इ Sue शेयाद इसी आदमी ने तमारी वाइफ सुधा का का होन किया Flea मन सर.. मेरी वाइफ सुधा की इसके साथ क्या दुष्मनिय हो सुकते थी? दुष्मनिय इसके नहीं, किसी और की भी हो सकती आपको किसी पे शक है? में किसी पे क्यो शकतना हुआ, सथ? परीश्ट जो करती थी मना करना कि बाउजूदी अप्शचुनों बाले काम किया करती थी यह लो सर, तिर चुरू हो गया है, यह व्याख्यान देना बंद करो, अंद विश्वास पे बरोसा करना बेवकोपी होती है, तो सर भी, आप भी बता ही है, सर, कैसे मरी मेरी बीबी, जाला, सर जिस नंबर से भोलू को फोन आया था, उसका पता चल गया है, काहा है, श्रिया फ फार्मसेटिकल का नाम सुना है, हाँ सर, मेरी वाइफ की एक दोस उदर काम करती है, सुदा की दोस का नाम क्या है, शिल पा, दोनों के कैसे रेलिशन है, वो सब तो मुझे सब पता नहीं है, सर, पर दोनों अच्छी दोस थी, आखरी बाद कब मेरे थे लोग, परसो सुदा ससराटी फ़िए वही जय्केट पेना हुआ था? हाँ, सर. परसो उसने वही जयकेट पहन आवा था, सर. जो सुदा की मौथ की वज़Э ए, उस जयकेट में ही फपी होके है? शिल報導, रेना मेरे नाम शिल पाय। आप श्रिया फर्मसरोटिकल कंपणी में काम करती हैं। जी हां करती हैं। सुधा परसों आपके साहती हैं। थी मंगर बात के हैं। शिल्पा जी आपकी दोफ सुधा का खून हो गया है। खून? अगर कैसे? किसी ने धक्का दिया था उन्हें। धक्का? क्योंकि सुधा के खून में आपका भी हाथ है। मेरा हाथ? लेकिन.. लेकिन मैं क्यों मारूगी उसे? जैकेट के लिए। तुमने जैकेट के लिए सुधा को मारा है। आप तुम क्या बोल रहे हैं। मुझे कुछ भी समझ में नहीं हा रहा। कौनसी जैकेट? कैसे जैकेट? चिल्पाजी, आप जैकेट की बात कर रहे हैं। जिसे पहन के सुधा दो दिन पर आपसे मिलने आई थी। याद कीचिए। जैकेट पहन कर दुआ थी। लेकिन.. लेकिन मुझे उस जैकेट की क्या सरूरत है। जैकेट ने पास तो बहुत सारी जैकेटे मेरे कपड में। जाल जैकेट कर रहे हैं। जाल जैकेट करें। जहाँ जाल जैकेट करें। अच्छा.. वैसे सुधा.. उस दिन आपसे मिलने के उन आए थी। हम साथ में शॉपिं गए थी। कंपणी के अंदर या कंपणी के बहार। कोई ऐसी चीज हुई जिसे देख के आपको कुछ अजीबसा लगा। अस दिन हम थोड़ी देर के लिए कौफे पीने बहार गए। और जब लॉट के आके देखा तो कंपणी में ताला लग चुका था। शूर इसमें ऐसी अजीबसी बात किया है। खोशटा है ओफिस बंद करने का टाइम हो गया। ओफिस बंद करने का टाइम नहीं हुआ था। पूच्छा तो पताचला कि तलाशी हो रही है। तलाशी क्यो रही है। देख नोची क्यो हो रही था CPU Sir, वो जैकेत ही निला जब आप दोनों कॉफी पीने गय थे तो उस वक्त सुधा ने वो जैकेट पहन रखी थे? नहीं सर, जैकेट तो अंदर ही रखी थी ओफिस में, चेयर पे मतलब जब ओफिस में चोरी हुई थी तो चोर ने वो चोरी का सामान निकालकर उस जैकेट में डाल दिया अगर सर, एसी क्या चीज हो सकते है उसमें? जिसे हासिल करने के लिए सुधा खूं कर दिये कैसे में? आजर, कुछ ना कुछ तो है जो बहुत इंपोर्टन था और वो अभी उस जैकेट में चुपा हुआ है सर, यह है साहब का कमरा आप लोग जारा दो मिनिट यही रुखिए, मैं साहब से पूछ लेता हूँ पूछ लो, उनको बोलो के कुछ C.I.D. वाले हाल चाल पूछने उनका जी सर साहब, सी.I.D. वाले हैं आपसे मिलने? साहब, कुछ बोल रहे नहीं है, साहब जरा आटा, जी स्टर विलास, विलास साहब जी साहब कीस्ने, कीस्ने वार ड़े आला मेरे साहब को तुम तो यहीं पे थे न? जी मैं यहीं पे था मैं बाहर बैठा हुआ था मुझे पता नहीं साफ को किसे मार दिया अफिस के बागी के लोग इने के बजे गये हैं सब लोग छे बजे के आसपास चले गए थे साहब वासब के जाने के बाद कोई उया था यहां ब सकवाई एंपर इन से मिलने के लिए? कोई नहीं आया साound, कोई भी नहीं PE इसे कि चीखने चछनाने की आवाज सुनी तुमने? नही सा Euch the मैंने कोई आवाज नहीं कुँगी थुई कोई आवाज नहीं सुनी विलाज के कोई जान पहिजान गई था, जिस पे विलाज को कोई शक नहीं था, उसने चाकू निकाला और अचानक इसके चाते पे खुप दिया सर कहीं ये खुल उस चोरी की वज़े से तो नहीं हुआ है, जो यह वही थी तीन दिन पहले यह पे किस चीज की चोरी हुए थी, सब वो तो किसी को भी नहीं मालूब, सिर्फ विलाज सार और करन साहब ही जानते थे बस करन साहब, यह करन कौन है? इस कंपनी के दूसरे मालेक है वो हाँ साहब, उस दिन इन दोनों के बीच में जगड़ा भी हुआ था किसी बात को लेकर जगड़ा हुआ था? जी और यह करन आज किते बजे निकल ओफिस है? सबके साहथ ही निकल गए दे वही करीब छे बजे के आसपास छे बजे के आसपास? आसपास ऐसी कौन से चीज है जिसकी चोरी की बात इन दोनों ने किसी को नहीं बताई और फिर दोनों के बीच में छगड़ा हुआ और फिर आज यह है विलास का खून पर इस खून के पीचे करन का हाथ तो नहीं है अ करता कर में कोई नहीं है चारो तर बंदेरा है तो मां भी है आप लोग करन सर्से मिलने हैं तुम को नहीं महार्श उनका असिस्टेंट तो तुम भी श्रीया फार्मसुटिकल में काम करते हो जी तो तो तुरी यह बहार क्यों खड़ा है मुझे करन सर्का फोन आया था उन्हें मिलना है इंफेक्ट नो तो पूने निकल गया था बिज रास्ते से मुझे वापस आना पड़ा तेकिन यहां पर आगर देखा तो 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 अल मुझे भुला के पदा नहीं कहां चलेगा है घर बंद है अच्छा कबसे खड़े हो यहां पर अब यह आऊंगा तो तो कहां के होंगे कुछ अंदाद आया है सॉरी मोबाइल फोन तो होगा ना उनका जी प्लीज वसे कुछ फायदा नहीं फोन करके मोबाइल बंद हम दो मैं कही बाट रहा है करके देख चुपो ठीक है थीक है थांकियो सर्य करन ओफिस में नहीं है घर पे नहीं है फोन बंद करके कहां बैठा हूंगा कर देख पुनिय से साथ सतर किलोमेटर गाड़ी चला के लाया है तो गाड़ी गरम बनी चाहिए थी अगर कार का पॉनिट तो थांड़ा है छूट बोल रहा है मामला कुछ और ही है सर्य करन का फून बंद दा रहा है ठीक है कोई बात में फिर कभी या के मिल लेंगे चलो बैठो कि प्रून बप्राइब झाल बंद टाए धर बंद दान कोई पाराइब बंद दान का लाड़ी दान का फून जाल बंद दान के लाड़ी चाहिए जो बोट वह कहां जा रहा है थे थे तुम इली तरफ अनने तो फालात और मुखा देंके मूख खोला करो हुआ से लon एवा मेँख जाप हुआ हुआ लुआ क्या लुआ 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 राप लुआ युआ वुआसं नाद मेंन जाना यासे, बूरा गर खंगा लिया मैने, लेकिन तेरा वो फॉर्मूला उता ही नहीं, सुन, हे, मैं और इंतजार नहीं कर सकता, वो फॉर्मूला दिखने भी नहीं बाला तुम लगों को, चाहे तुम लोग कुछ भी कर लो, सुना, रस्ती जल गई, अगर बल नहीं गया भ इसने मरने की सोच ही ली है, तुम मारी देते है ना इसे? मैं बल जाओगा ना, तो भी तुम्हे कुछ नहीं मिलेगा, जब मौस सामने दिखती है ना, तो अच्छे अच्छों की बैंट गीली हो जाती है, तुझे लगा मैं जूट बोड रहा हूँ? सेरी, सेरी? सेरी, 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 सेरी तुम भी लाओधा नाजा मैं बडा़ए मैं धरक पाहँ सेरी, जब मौसमे डिर सुर भी कैपकल मैं भी कुछ िता सचे लाहर ऴ कि पिशानी जैनलेना चाहते हैं कि सीरी को पे खुछ समझाते हूं नहीं सार इन लोग को छोड़ना मत स्थार ये लोग लाखों लोगों की जान लेना चाहते हैं हाहाणा हाहा हा हाहा हा अरे कोसे बोल राख तू हाह हा है? सी अईदी से? सी अईदी वॉरेन गुछ नहीं भिराज सतने है और इसकी मौत आई है, तुन पनल इस पड़ेगा माध खराब है तुरह हाह? हाह? माट के सामने खड़े होकर माट को धंकी नहीं रहा तु धंकी नहीं है अखिकाद यह देख टिकेट और वीजा के कागद आज रात नौ बजे हम लोग अमेरिका भाग जाएगे तुम्हारा एक आदमी वो जहर उस्पान की पात्ता है फल सश भाग्या खंकी नहीं है यह लाखो़लोग मारे जाएंगे कल नियूसत परबर में देख ले लेना और तों सिर्की वॉले ही पसोगे हैं। ये सच कह रहा है सर, ये सच कह रहा है। इन लोगों के पास वो जहर है जो थोड़ा सा पानी में मिलाने से लाखों लोगों की जान जा सती है सर। मगर सर ऐसे कोई जहर बना ही नहीं है। ये गलती उचसे ही हो गई थी। ये नहीं वो जहर बनाया सर। अगर तुमने वो जहर बनाया क्यों? सर बनाना तो नहीं चाहता था मगर बन गया। लेकिन उसके बाद मैंने वो जहर डिस्ट्रॉय करने की बहुत कोशिश की। लेकिन विलास तो मुझे रोक दिया। विलाज ने क्यों रोका आपको? सर क्योंकि विलाज चाहता था कि हम उस जहर पर और रिसरच करें वो चाहता था कि उसे और मात्रा में बना कर हम मार्केट में उतारें लेकिन मैंने ऐसा करने से माना कर दिया सर तो फिर वो जहर इंके पाथ पुचा कैसा? सर यह लोगों में वो जहर हमारे लैप से चुराया वे यह राम कहानी बंग करो और हमें एरपोर्ट छोड़ने का इंतिसाम करो सबा साथ बच्चों के लिए अब लोगों को बचाने के लिए तुमारे सपास सिर्फ पैतालीस मेर्टी बाकी है जाए तुमारे से खड़ा है तुम्हें के खड़ा है एजा, फॉर्मॉला लेका लाए जो कर, वो फॉर्मॉला एने देगा अगर फॉर्मॉला एनके हाथ लग गया तो यह लोग उसका गलत इस्तिमाल करेंगे शाय कुछ भी हो जाए लाग हो लोग के जान बचाना हमारा फर्ज है जी सर अर्भी तुम यही करन के साथ रहो तब तक मैंने हैर्पोर्ट छोड़ दो मगर सर हम इन लोगों पर यकीन कैसे करें लाइप में बैठने के बाद भी अगर इन लोगों ने उस आदमें को फोन नहीं किया तो वो तो पानी में जहर मिला देगा यकीन करने के अलावा तुमारे पास और कोई दूसरा रास्ता भी नहीं है सब्सक्राइब वो फार्मिला इस्पेक्टर यह गण यहाँ पर रख दो अब इसकी नादों में ज़रुवत है ना हुनी अपनी गंद भी रख दो इस्पेक्टर चौने यह यह तो कहा लेगा रहा है अब कुछ नाने का शौटकत है यह अधर गंटा तो हो गया है ताइम पर पाशेंगे ना अर्ष्टू तो तो तेंशन क्यों लेता यार यह तो C.I.D. के जिम्मिदारी है यह तो प्लायट के अंदर तक बैठा के आएगा यह यह लेकिन मुझे तो इन C.I.D. वालों के चेहरे पे विरुखल भी टेंशन नहीं आरे है यह C.I.D. का बात्वर सभाई है ऐसा ही थोड़ने टेंशन आजेगी इससे करन जी आपने उस आदमी को देखा है जो पानी में जहर मिलाने वाला है नहीं सर तर आपने ऐसा क्यों कहा कि ऐसा एक आदमी है क्योंकि उपनाने फोन पे एक आदमी को कहा था तयार रहना कितने बजे हैं? यह कोई पॉने साथ बजे कितनी देर बात की थी? लगवग 15 सेकिंड हलो हाँ, देखिए मैं C.I.D. से बात कर रहा हूँ एक एमर्जेंसी है, प्लीज आपकी मदद चाहिए लाखो लोगों की जान खत्रे में है वाने साथ बजे के आसपास उपेंदर नाम की आदमी ने किसी को फोन किया था और लगवग 15 सेकिंड बात की थी ची, चल्दी से पता लगाना है कि उसने किस को फोन किया था और वो आदमी इस वक्त है कहां आड तो बजा है, अभी तक फोन नहीं आया अभी तक है परिष्टे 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 तो लोगों को उपर लेकर जाते हैं तू तो आज खुद मौत के मूह परस किया है परिष्टे परिष्टे वाल तो आए कि य। जहे तो जहाए तो नहीं है आप शहर कोरा जा जा रहा हूँ है तो ना पॉर्ण निय। हार्णवार को है तो महीं कया लगा कि दूमातीछ झेमें के लिए तुम लोग एरपोर्लिक यह रहा हूं इंद का आम एरीका जाने के लिए है अब बारेंगे, अब करोडों लोग मरेंगे, वोई नी बचाता है, उबनादे अर्ष तो फोल लगा अपले आधमीं तो, अभी जहर में लाए भाए पाई प्रेज लगा अभी तो, अभी जहर लगा, प्रेज़ लगा, अभी दद तो CID वालों ने तिम्हारों लोगों को पा खो फो घर भी पैसी mo उभी गारे की के दो कि मारे गातो? लाको लोग की जान लेगातो? इतए की जान लेने ने रथा ने? भायाए! सुदा को मैं आओ मैंने ध्का दिया था सुदा को क्यों ध्का क्यों दिया सुदा को सर्गियोह की रुप उसकी जैकेट में जहर वाली बॉडल शुपिटी सर्ग रुप मुझे निमिर रही किसमें मोजसे लिए वह किसनले चुपाई थे अर्ष ले चुपाईगी सर्व सर जैसे ही मैं वहां से बोटल चुराइगा वह बावाल बच गया सर्व सरे अब तो बता दो किसने किया ही है आज तक तो इस कंपनी में कभी चोरी नहीं हुई अब यह भी शुरू होगय यहां पर अब ही बता देगा तो बच जाएगा नहीं तो नोक्री जाएगी उसकी यू प्रीज सब्सक्राइगा सभी की तलाश ही ले जाने लगी सर् और मैंने वहां पर सुदा की जैगेट देखी और मैंने वह बोटल सुदा की जैगेट दो चुपा दी और सब कुछ चैक होने के बाद मैंने वह बोटल निगाने की बहुत कोशिश की पर मुझे मौका ही नहीं मिला और सुदावा से चली गई तर क्या क्या तुम लोगा मैंने सुदा के घर के चक्कर लगाने शुरू कर दी है अमें किसी भी कीमत पर वह जैर की बोटल चाहिए ती फिर मुझे पता चला सुदा का पती अंध विश्वासी है और इसी बात का फाइदा उठाय तुमे भॉलो के फोन करके बोला के काम पे बता और उसका भाई बनके वहाँ पास वाले फ्लाग में गए काम करने और सुदा के गर में शीशा किरा गया फिर तुम सुदा के घर जहां बैलकोनी में वो कबड़े हैला रही थी उसने वो जैकेट दो दी थी और जैकेट को तंगी होई देखकर मैं बहुत परशान हो गया मैं उस जैकेट के लोने की कोशिश की तब ये सुदा ना मुझे देख लिया और उसी खी जातानी में तुम्हें सुदा को धक्का देती है हाँ सुदा वर विलास को क्यो बादे है विलास को आरे बार में सब कुछ बता चलिया था बासी